आप कभी आपने देखा है कि प्लांट को उसकी मम्मी खाना दे रही हो या कोई अनदर व्यक्ति प्लांट कभी मार्केट गया हो सामान खरीदने, ऐसा कभी होता है? नहीं होता। तो ऑयल गायब हो जाता है। क्यों? क्योंकि क्या है, छोटे छोटे होल्स हैं, वो नॉर्मली हमें दिखते नहीं हैं। तो यही होल्स पत्तियों के अंदर होते हैं जिन्हें स्टोमाटा बोला जाता है। हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे हो आप सभी? सो, आज हम पढ़ने वाले हैं चैप्टर वन क्लास सेवन साइंस का, nutrition in plant. पहले हम इसका intro समझते हैं, जो चैप्टर का नेम है इसका मीनिंग क्या होता है। तो nutrition मीन्स होता है कि सपोज that आपने कोई चीज़ खाई, मान लीजिए आपने फल खाया, ठीक है, तो उस फल के अंदर से आपको मिलता क्या है। मीन्स जब आपने फल खाया तो आपको उसमें विटामिन मिला है, तो वो क्या है, विटामिन nutrition होता है। ऐसे ढेर सारी चीज़ें आप जो खाना खाते हैं, जैसे हमने दाल चावल रोटी सब्जी खाई, उसके अंदर हमें क्या मिला, विटामिन मिला या प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट या फैट मिला। जो भी चीज़ें मिलती हैं हमें फूड से, वो क्या होती हैं, वो होती हैं हमारा nutrition. तो ऐसे ही प्लांट होते हैं कि हम जो चीज़ें खाते हैं हमें क्या, कहाँ से, उसमें से क्या मिलता है। तो प्लांट का भी ऐसे होता है कि वो अपना nutrition कहाँ से पाते हैं और उनको कहाँ पे क्या-क्या मिलता है, ये समझने वाले हैं इस पार्ट में। तो ये रहा हमारा चैप्टर का overall intro, nutrition in plant. हमें समझना है। ये रहा intro, मीन्स इसमें क्या-क्या था हमने आपको बता दिया। मीन्स ओवरऑल अगर मैं बोलूँ तो प्लांट अपना फूड बनाते कैसे हैं, कौन-कौन सा मोड होता है, इसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। पहला टॉपिक है हमारा mode of nutrition in plant. Means कितने मोड होते हैं, मीन्स कितने मोड का मतलब कितने तरीके होते हैं। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल दूं, क्या आप कभी आपने देखा है कि प्लांट को उसकी मम्मी खाना दे रही हो या कोई अनदर व्यक्ति, प्लांट कभी मार्केट गया हो सामान खरीदने, ऐसा कभी होता है? नहीं होता। हम ह्यूमन बीइंग क्या हैं, हम अपने फूड के लिए मम्मी पे डिपेंड रहते हैं, अपनी आंटी पे, अंकल पे, कहीं ना कहीं डिपेंड रहते हैं, कोई हमें बना के देगा। और फिर वो डिपेंड रहते हैं, मार्केट से सामान लाते हैं, और वो मार्केट के सामान कहाँ पे, कहीं ना कहीं ओवरऑल अगर हमें कंक्लूजन निकालेंगे तो लगभग खाने पीने की चीज़ें हमारी प्लांट पे डिपेंड होती हैं। मीन्स हम क्या हैं, इसी पे डिपेंड हैं। बट प्लांट को कभी देखा है ना, वो कभी किसी दुकान पे जाते हैं ना, उन किसी पे डिपेंड रहते हैं। मीन्स मेरा कहने का है कि जो मोड होता है प्लांट का फूड बनाने का, वो दो तरीके से है। एक होता है ऑटो, ऑटोट्रोप्स और एक दूसरा हेटेरोट्रोप्स। ऑटो मीन्स होता है जो सेल्फ होता है, auto, auto means self, self का मतलब जो अपना वो फूड, अपना भोजन खुद बनाए। ऑटोट्रॉपिक्स मीन्स इसका मतलब ऑटो मीन्स सेल्फ हो, सेल्फ हो गया। और न्यूरिशमेंट मीन्स होता है न्यूट्रिएंट्स, मीन्स जो अपना न्यूट्रिएंट्स स्वयं लें। मीन्स जैसे कि आप प्लांट को देखिए, वो क्या है, अपना फूड कभी हमने देखा नहीं है कि उनका कहाँ से क्या बनाते हैं, कहाँ से वो ख़रीदते हैं, या उनको गैस चूल्हे की ज़रूरत हो, कभी नहीं, वो अपना फूड खुद बनाते हैं। अभी हम आगे के टॉपिक पढ़ेंगे कि वो कहाँ से वो चीज़ें लाते हैं या किसी पे डिपेंड रहते हैं, ये समझेंगे। और दूसरा है heterotrophic.
मीन्स होता है जो दूसरे पे डिपेंड रहे। हम ह्यूमन बीइंग क्या है, दूसरे पे डिपेंड है, किसी अनदर डिपेंड है, कोई हमें बना के खिलाएगा, कोई अन्य चीज़ें हमें चाहिए बनाने के लिए, या हम अपना भोजन बनाएंगे कैसे, वो वो चीज़ें वो हमें सामान चाहिए, तो ये ऑप्शन रहा। और दूसरा ओवरऑल जो हम खाने पीने की चीज़ें मार्केट से लाते हैं वो भी प्लांट पे डिपेंड रहती है, प्लांट सोर्स होता है या एनिमल सोर्स। ओवरऑल कहने का अगर इसका कंक्लूजन निकालें तो हम अपने फूड के लिए दूसरों पे डिपेंड रहते हैं, इसे बोलते हैं हेट्रोट्रॉपिक। तो अब इसके बाद का जो टॉपिक है वही autotrophic और heterotrophic में डिफरेंस समझाएगा आपको, वो है food making process of plant means photosynthesis. तो ये है photosynthesis एक प्रोसेस होता है जिससे कि प्लांट अपना खाना बनाते हैं। जैसे हमारा प्रोसेस क्या है कि हम बाजार से चीज़ें खरीद के लाए और गैस था हमारे पास और हमने खाना अपना बना लिया। बट प्लांट में क्या होता है, एक प्रक्रिया होती है जिसे photosynthesis बोलते हैं। उनमें होता क्या क्या है, उनमें सबसे पहला पार्ट है कि प्लांट की जो लीफ होती है, आप प्लांट की पत्तियों को देखते होंगे, उनका कलर कौन सा होता है, अमूमन हरा कलर हमें दिखता है। तो वो हरा हरा कलर जो हमारा होता है मीन्स ग्रीन कलर, हरा कलर वो किस वजह से दिखता है, वो दिखता है हमारा क्लोरोफिल की वजह से। पत्तियों का जो हरा कलर होता है वो क्लोरोफिल की वजह से होता है। तो उस पत्तियों के ऊपर क्या पड़ता है, सन की रेस पड़ती है। और प्लांट की है, देखिए प्लांट की जो रूट होती है वो सॉइल के अंदर होती है। हम गमले में भी लगाएंगे तब भी वो सॉइल के अंदर होगा, और हम कहीं गार्डन में प्लांट होगा तो हमारा सॉइल के अंदर होगा। अब ज़रा सोचिए कि उस सॉइल के अंदर से क्या क्या लाते हैं। पहला वो रूट जो होता है वहाँ से वाटर लाती हैं, और क्या लाती हैं, और इन्वायरमेंट से उन्हें क्या मिला, सन की रेज मिली और सी ओ टू मिल गया। और प्लांट को क्या चाहिए, पत्तियों के अंदर क्लोरोफिल वो मिल गया। और एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है जो कि प्लांट को फूड बनाते वक्त चाहिए, वो है नाइट्रोजन। तो नाइट्रोजन उनको कहाँ से मिलता है, ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। और सोचिए नाइट्रोजन उनको अमूमन अगर एक अगर एक शब्द में मैं बोलूँ तो उनको इन्वायरमेंट से मिलता है, बट ये कहना सही भी नहीं है, क्योंकि नाइट्रोजन इन्वायरमेंट में होता है, वो डायरेक्ट नाइट्रोजन इन्वायरमेंट से नहीं ले पाते हैं। कि वो नाइट्रोजन 78% अवेलेबल है नाइट्रोजन में, इन्वायरमेंट में अवेलेबल है नाइट्रोजन कितना, 78%, बट वो ले नहीं सकते क्योंकि ऐसे कोई उनके अंदर फॉर्म ही नहीं है या कुछ ऐसा नहीं जिसे कि वो डायरेक्ट ऑब्जर्व कर लें। जैसे कि वो सी ओ टू प्लांट की पत्तियों से, लीफ से जो छोटे छोटे होल्स होते हैं जिन्हें स्टोमाटा बोला जाता है, उससे वो क्या सी ओ टू को ऑब्जर्व कर लेते हैं, बट नाइट्रोजन को नहीं ले पाते। तो यहाँ एक बड़ी मज़ेदार घटना होती है, सॉइल के अंदर एक राइबोजियम बैक्टीरिया होता है जो कि इन्वायरमेंट के नाइट्रोजन को अपनी तरफ अवशोषित करता है, मीन्स ऑब्जर्व करता है, और वो नाइट्रोजन सॉइल में मिक्स करता है, और वहीं सॉइल से प्लांट ने क्या ले लिया, नाइट्रोजन। तो अब देखिए क्या क्या लेते हैं। प्लांट ने क्या किया, सन से सन रेज ले ली पहली चीज़, रूट से वाटर ले लिया, पत्तियों के अंदर क्लोरोफिल है, सी ओ टू इन्वायरमेंट से ले लिया, और क्या लिया, नाइट्रोजन सॉइल से ले लिया। ये सारी चीज़ें मिलके क्या करती हैं, प्लांट अपना फूड बनाते हैं, और इस पूरी प्रक्रिया को क्या बोला जाता है, photosynthesis. तो आप समझ गए होंगे इन सारी प्रक्रिया में क्या आपने देखा कि कोई व्यक्ति प्लांट को देने गया हो, कुछ नहीं देने गया। छोटे प्लांट होते हैं, मीन्स जो ट्री होते हैं वो अपना फूड बनाते हैं, बना लेते हैं। इवन प्लांट भी मिट्टी में लगे होते हैं तो अपना फूड बना लेते हैं। छोटे प्लांट होते हैं जिन्हें हम गमलों में लगाते हैं तो उनको हम पानी वगैरह देते हैं, बट अमूमन गार्डन में बड़े बड़े हमारे जो ट्री हैं या जो प्लांट ही छोटे छोटे होते हैं वो अपने आप ग्रो करते हैं।
तो इन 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 प्रक्रिया में किसी भी दूसरे व्यक्ति की ज़रूरत नहीं पड़ी, ये अमूमन सारी प्रक्रिया नेचुरली होती है। मीन्स जिन्हें बोलते हैं autotrophic, मीन्स सेल्फ, ये अपना फूड स्वयं बनाते हैं। तो ये रहा autotrophic. अभी हमने पढ़ा था कि मोड, दो मोड होते हैं, autotrophic और दूसरा होता है heterotrophic. तो हम समझ गए होंगे, इसीलिए प्लांट को autotrophic बोला जाता है। autotrophic प्लांट की जो अपना फूड स्वयं बना ले, और हम ह्यूमन बीइंग को बोला जाता है heterotrophic. बट आगे के जो कुछ टॉपिक हैं हमारे, उनमें हम ये भी पढ़ेंगे कि कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जो अपने फूड के लिए किसी दूसरे अनदर सोर्स पे डिपेंड होते हैं, वो heterotrophic में आते हैं। बट वो हमारा टॉपिक अभी लास्ट में है, हम उसको आगे पढ़ेंगे। तो मैंने आपको बताया ना कि प्लांट को क्या-क्या चाहिए। वही इसके बाद का जो टॉपिक था कि प्लांट को जो नाइट्रोजन मिलता है वो कहाँ से मिलता है, वो भी मैंने आपको समझा दिया कि उन्हें राइबोजियम नामक बैक्टीरिया होता है जो कि सॉइल के अंदर, इन्वायरमेंट में जो नाइट्रोजन होता है उसको सॉइल के अंदर ले जाता है और वहाँ से प्लांट ले लेते हैं। तो ओवरऑल इस वीडियो लेक्चर में हमने चैप्टर वन के तीन टॉपिक पढ़े हैं। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। और इसको आप ऑब्जर्व करिए, जाइए गार्डन में, देखिए प्लांट को कि ये धूप आ रही है, पत्तियों का कलर ग्रीन है, सी ओ टू यहाँ से मिल जा रहा है। आप पत्तियों को बारीकी से देखेंगे तो आपको स्टोमाटा दिखेगा, तो वैसे नॉर्मली बहुत कम समझ में आएगा, बट आप उस एक्सपेरिमेंट करके समझ सकते हैं कि एक ड्रॉप पानी का ले लीजिए, उस पत्ती के ऊपर डाल दीजिए, थोड़ी देर बाद वो वाटर क्या होगा, या तो आप फैला देंगे या थोड़ी देर बाद वो वाटर गायब हो जाएगा। मीन्स पत्तियों ने क्या किया, पानी को अवशोषित कर लिया। तो इस तरीके से हम समझ सकते हैं। जैसे हमारे बॉडी में क्या होता है, हम ऑयल लगाते हैं तो वो ऑयल गायब हो जाता है। क्यों? क्योंकि क्या है, छोटे-छोटे होल्स हैं, वो नॉर्मली हमें दिखते नहीं हैं। तो यही होल्स पत्तियों के अंदर होते हैं जिन्हें स्टोमाटा बोला जाता है, जिससे कि पत्तियां सी ओ टू को अपनी तरफ ऑब्जर्व करती हैं। तो ये पूरी शेष पूरी प्रक्रिया मिलके प्लांट का कैसे क्या रहा, वो अपना भोजन बनाते हैं। तो Doubt आपके क्लियर हो गए होंगे। फिर भी इस कोई Doubt है तो आप अपने Doubt को कमेंट सेक्शन में हमसे पूछिए। और क्वेश्चन क्रिएट करना, एक्सपेरिमेंट करना साइंस का एक बहुत बड़ा पार्ट है। सो ऑब्जर्व करिए, क्योंकि साइंस आप जितना अच्छा फील करेंगे आपको विज्ञान उतना अच्छा समझ में आएगा, उतने अच्छे आप आंसर लिखेंगे और कॉन्सेप्ट क्लियर होगा और आपके अच्छे मार्क्स आएंगे। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए good bye, take care and thank you so much.